हेलो फ्रेंट्स टाटा पंची की एक और वीडियो लेकर आई हूँ आप सभी के लिए आज बात करेंगे इंजन नॉइस की तो हैंड ओवर टू गौरफजी तो इसका इंजन नॉइस कैसा है आप ड्राइब करते हैं अगर हम आइडियली बोला जाए तो इंजन स्टार्ट होने के बाद इसकी नॉइस बहुत मामूली से आती है चलते समय अधरवाइस आपको फिली भी नहीं होगा वह भी इंजन की नॉइस नहीं है आप बोल सकते टायर की हल्की सी नॉइस आती है और नॉर्मली आप जब काड आप अभी जड़े रिकॉर्डिंग हो रही है तो आप फिल करेंगे आपको बिल्कुल भी नॉइस नहीं आ रही होगी मैं इब रोग के भी रिखाता हूं आपको जो गाड़ी स्टार्ट रहती है तो एंजन की आवाज के विन में बिल्कुल भी री सुनाई परती है तो एं है तो में भी आपको है हल्की सी नॉइस आपको इंजन की सुनाई दे रही हो और अगर मैं अभी इसके एक्सलेटर को रोल करूंगा तो जैसे देख रहे हैं ट्रफिक है तो काफी नॉइस और बाहर से ग्लास कुलते आने लगी है तो कहीं हम लोग साइलेंट पर चलते हैं फिर इसको नोटिस करते हैं तो अभी देखेंगे हम लोग अभी गारी स्टार्ट है मिरर डाउन है आपको हल्क आशा एंजिन का साउंड अंदर आज सुनाई पड़ेगा जब आप मिर डाउन की रहेंगे मैं अभी एक्सलेट करता हूं में भी आपको वह साउंड भी सुना अगर यहां ग्लास भरके भी रख देंगे ना तो आपको वाइब्रेशन सब्सक्राइब कुछ भी फील नहीं होता गाड़ी के अंदर एंजन ओन होने के वाद आप देखेंगे थ्री सुनेंडर गाड़ियों में क्या होता है वाइब्रेशन फील होता रहता है आपको लेकि सब्सक्राइब के अंदर बिल्कुल भी नॉइस ना आना बस यह है कि जब आप रोड पर चलते हैं तो रोड क्वालिटी क्या है तो टायर नॉइस बेस्ट आपको फील होगी जो आप गाड़ी करेंगे तो रोड अच्छी है तो आपको बिल्कुल नहीं आएगी टायर होग लेकिन अगर खराब रोड है या सही रोड नहीं है तो उसके अधाफ से आपको खलकिसी फील होती है गाड़ी के अंदर आइधिंग यह आपको इंफॉर्मिशन पसंद आया होगी तो वर्टू सिखा जी अगर आप नहीं है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी अगर अभी तक नहीं किया है थैंक यू फॉर वाचिंग